प्यारे बच्चों, आइए अब हम गिरफ्त के मुतालिक मालूमात हासिल करते हैं। अनासिर के मुरक्कबात बनाने की सलाहियत को गिरफ्त कहते हैं और अनासिर की गिरफ्त को हम कैसे समझेंगे, देखते हैं। जौहर के बैरूनी मदार में यानी आखिरी मदार में मौजूद इलेक्ट्रॉन की तादाद को इसकी जौहर तस्लीम किया जाता है और ये जौहर दीगर जौहरों के साथ बना हुई कीमियाई बंदिशों की तादाद होती है। बीसवीं सदी में अनासिर की गिरफ्त का इसके इलेक्ट्रॉनिक तश्कील के साथ ताल्लुक सामने आया। सोडियम जौहर की इलेक्ट्रॉनिक तश्कील दो कौमा आठ कौमा एक है और क्लोरीन जौहर की इलेक्ट्रॉनिक तश्कील दो कौमा आठ कौमा सात है। ये दोनों के दरमियान कीमियाई तामुल के नतीजे में सोडियम आयन तैयार होता है और क्लोराइड आयन तैयार होता है। सोडियम आयन मुस्बत बार होता है और क्लोरीन आयन मनफी बार होता है। सोडियम आयन अपना एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन आयन के मदार में मुंतकिल करता है, जिसकी वजह से इस पर एक मुस्बत बार तैयार होता है और क्लोरीन आयन सोडियम आयन से एक इलेक्ट्रॉन हासिल करता है, इसलिए इस पर क्लोरीन आयन पर मनफी बार होता है और नतीजे में सोडियम क्लोराइड तैयार होता है। सोडियम का एक जौहर एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के जौहर को देता है तो सोडियम का मुस्बत आयन तैयार होता है, इसलिए सोडियम की गिरफ्त एक है क्योंकि इसके आखिरी मदार में एक इलेक्ट्रॉन की तादाद है। क्लोरीन का मनफी आयन तैयार होता है, इसलिए क्लोरीन की गिरफ्त एक है क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉन हासिल करने के बाद मनफी आयन तैयार करता है। आइए इनमें आयन में हर एक पर एक एक मुखालिफ बर्की बार के दरमियान कशिश की वजह से सोडियम और क्लोरीन में एक कीमियाई बंदिश बनकर सोडियम क्लोराइड तैयार होता है। इसी तरह सोडियम जौहर की सलाहियत या इस्तेदाद एक इलेक्ट्रॉन देने की थी और क्लोरीन जौहर की इस्तेदाद एक इलेक्ट्रॉन हासिल करने की थी, यानी सोडियम और क्लोरीन दोनों अनासिर की गिरफ्त एक है।
आयनी बंदिश बनते वक्त अंसर का जौहर जितने इलेक्ट्रॉन खोता है या हासिल करता है, वो तादाद उस अंसर की गिरफ्त कहलाती है।